हेलो गाइस तो मैं लेकर आ गई हूँ फिर से एक न्यू chinesedrama. तो ड्रामा के स्टार्टिंग में हम हमारी फीमेल लीड क्यायो को देखते हैं, जिसे कुछ मेट्स ग्रीट कर रहे थे तो वो उन्हें ऐसा करने से मना करती है और कहती है, मैं नहीं चाहती कि मेरी आइडेंटिटी किसी को भी पता चले। और वो बताती है कि आज उसकी और सिहन की थर्ड मैरिज एनिवर्सरी है, इसलिए वो कुछ चीजें लेने आई है। और वो जैसे ही बुके लेकर घर जाती है तो वहाँ पर पहले से ही उसकी मदर इन लॉ होती है। क्यायो पूछती है कि आप यहाँ क्यों आई हैं? तो वो कहती है, क्या मैं अपने बेटे के घर पर नहीं आ सकती? क्यायो कहती है, मेरे कहने का मतलब ये नहीं था। वो उस पर गुस्सा करती है कि पूरे दिन भर घर में बैठी रहती हो, कुछ काम धंधा तो करती नहीं हो, बस मेरे बेटे का खाना खा रही हो। और उसे ये कहकर वहाँ से चली जाती है कि अगर मैं तुम्हारी जगह होती तो कब से वो फैमिली छोड़कर चली गई होती। मेड भी उसे कहती है, वो फैमिली में तुम्हारा कोई कंट्रीब्यूशन तो है नहीं, इसलिए जितनी जल्दी हो सके उतनी जल्दी यहाँ से चली जाओ, और वैसे भी यंग मास्टर तो तुमसे प्यार भी नहीं करते। क्या ये सोचती है ये सब कुछ प्यार के लिए ही तो कर रही हूँ, अपनी आइडेंटिटी हाइड करके इतना ह्यूमिलेशन झेल रही हूँ। और फिर अपनी एनिवर्सरी सेलिब्रेट करने के लिए प्रिपरेशन वगैरह करती है। थोड़ी देर बाद हमारा मेन लीड सिहन भी आता है। तो क्यायो कहती है हमारा थर्ड एनिवर्सरी सेलिब्रेट करने के लिए ये सब कुछ प्रिपेयर किया है। ये सुनते ही वो उस पर गुस्सा करता है कि वहाँ पर सीसी हॉस्पिटल में है और तुम मुझसे एनिवर्सरी की बात भी कैसे कर सकती हो? उसने मुझे सेव किया था और वेजिटेटिव स्टेट पर चली गई थी, पर तुमने उसे सीढ़ियों से धक्का दे दिया। तुम इतनी क्रूएल कैसे हो सकती हो? तो क्यायो सोचती है मैं तुम्हारे माइंड में बस एक क्रूएल पर्सन हूँ, तुमने मुझ पर कभी बिलीव नहीं किया और शायद ना ही कभी करोगे। मैं बैट हार चुकी हूँ और मुझे इसे एक्सेप्ट कर लेना चाहिए, सोचकर वो उसे divorce की बात करती है। ये सुनकर सिहन कहता है अब तुम कौन सा ट्रिक प्ले कर रही हो? क्यायो कहती है अब वो जग गई है तो मैं अपना मिसेस वो की पोजीशन उसे देना चाहती हूँ। वो कहता है तो ठीक है मेरे साथ हॉस्पिटल चलो और उसे पे बैक करो। और फिर उसे अपने साथ हॉस्पिटल लेकर जाता है और सीसी से माफी मांगने के लिए कहता है। तो वो कहती है मैं क्यों माफी मांगू? सीसी कहने लगती है कि मिस रुआन का ऐसा कोई मतलब नहीं था। सिहान कहता है मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता तुमने ये जानबूझकर किया या अनजाने में, पर सीसी तो हॉस्पिटल पहुंच गई ना, अगर तुम माफी मांग लोगी तो क्या हो जाएगा। तभी उसे फोन आता है तो वो बात करने के लिए बाहर चला जाता है। और फिर क्यायो उसे कहती है क्या तुम एक्टिंग करते करते थकती नहीं हो? तो वो कहती है कि सिहन ने तुम्हें कभी लाइक नहीं किया। ये सुनकर वो सैड हो जाती है और जब सिहन आता है तो उससे divorce की बात करती है और कहती है कल हम सिविल ब्यूरो जाकर divorce ले लेंगे। ऐसा कहकर वहाँ से चली जाती है। तो सिहन भी उसके पीछे जा रहा था, पर सीसी उसे रोक लेती है और अपने साथ रहने के लिए कहती है तो वो भी रुक जाता है। नेक्स्ट सीन में क्यायो के पेरेंट्स को देखते हैं जहाँ उसकी मॉम उसके डैड पर गुस्सा कर रही थी कि ये सब कुछ तुम्हारी वजह से हुआ है, अगर हमारी डॉटर सिहन से मैरिज करना चाहती थी तो करने देते, तुमने तो उसे रिश्ता ही खत्म कर दिया, वो तीन सालों से घर पर नहीं आई है। डैड कहते हैं उस टाइम में गुस्सा था और कहते हैं क्यों ना हम अभी वो फैमिली में चले। तभी वहाँ पर क्यायो आती है तो उसकी मॉम उसे देखकर बहुत खुश हो जाती है। डैड उसे ऐसे देखकर पूछते हैं कुछ गलत हुआ है क्या? और फिर क्यायो उनसे माफी मांगती है और कहती है मैं गलत थी, तब मुझे डैड की बात मान लेना चाहिए था। ये सुनते ही डैड सिहन पर गुस्सा करने लगते हैं कि उसकी हिम्मत कैसे हुई मेरी डॉटर को बुली करने की, मैं अभी उसे सबक सिखाता हूँ। ऐसा कहकर वो वहाँ से जा रहे थे तो क्यायो उन्हें रोकती है और कहती है आप उसे ब्लेम मत कीजिए, वो मैं ही हूँ जिन्हें लोगों की पहचान नहीं है, वो मुझे प्यार ही नहीं करता।
डैड कहते हैं, मुझे पता था कि तुम जरूर वापस आओगी और तुम चिंता मत करो, रुआन फैमिली हमेशा तुम्हारे सपोर्ट में है। और फिर क्यायो पूछती है, क्या मैं कंपनी में वापस जा सकती हूँ? तो वो मान जाते हैं। वो खुश होकर उन्हें हक कर लेती है और सोचती है, मैं भी देखना चाहती हूँ कि वो सिहन उस सीसी के लिए क्या क्या करेगा। नेक्स्ट डे वो कंपनी जाती है तो एम्प्लॉयज उसे देखकर कहने लगते हैं कि रुआन फैमिली की हायर वापस आ गई है। असल में जब रुआन फैमिली बैंकरप्ट होने वाला था तो कियायो ने ही उसे संभाला था और वो हार्डवर्क करके टॉप टेन बिजनेस में से एक बना दिया है। वो अंदर जाकर शेयर होल्डर से कहती है कि मैं वापस आ गई हूँ, पर उनमें से एक को अच्छा नहीं लगता और वो कहता है, तीन साल पहले तुम बिना किसी को कुछ कहे यहाँ से चली गई थी और अब तुम अचानक से आ गई, ये कोई मजाक नहीं है। तो वो कहती है, मैंने आपकी फाइल पढ़ी है और करंट सिचुएशन के हिसाब से आप कंपनी का मजाक बना रहे हैं और कहती है कि मैं आपके शेयर्स को मार्केट प्राइस से फाइव परसेंट ज्यादा हायर प्राइस में खरीद सकती हूँ, अगर तुम चाहो तो यहाँ से जा सकते हो। अब उसके पास और कोई रास्ता नहीं था, इसलिए वो चुप हो जाता है। नेक्स्ट सीन में वन मंथ के बाद का सीन दिखाया जाता है जहाँ सिहान सोच रहा था कि क्या यो तुम कहाँ हाइड हो गई, मैं तुम्हें ढूंढ भी नहीं पा रहा हूँ। और अपने एम्प्लॉय पर चिल्लाता है कि वन मंथ हो गए हैं, तुम एक पर्सन को नहीं ढूंढ पाए, अगर तीन दिन के अंदर तुम उसे नहीं ढूंढ पाए तो सब यहाँ से चले जाना। और फिर उसका असिस्टेंट बताता है कि रुआन फैमिली की एल्डेस्ट लेडी बिजनेस में वापस आ गई है, मैंने सुना है कि वो एक्सट्रीमली बिजनेस माइंडेड है। आज रुआन फैमिली जिस तरीके से डेवलप्ड है उसका हाफ क्रेडिट वही डिजर्व करती है। सिहान कहता है थ्री इयर्स पहले वो डिसअपेयर हो गई थी, अब वो वापस आ गई है। असिस्टेंट बताता है कि मैंने ये भी सुना है कि वो गाउस के साथ कोऑपरेशन करने की बात कर रहे हैं, पर हमने तो अभी अभी उनसे बात की है, ये क्लियर है कि वो उन्हें अपने साइड पर करना चाहते हैं। तो सिहान कहता है मैं भी देखना चाहता हूँ कि मिस रुआन क्या क्या कर सकती है। उसके बाद सिहान को क्यायो का कॉल आता है तो सिहान उस पर गुस्सा करता है कि तुम वन मंथ से कहाँ गायब हो गई हो, तुम्हें अब याद आया मुझे फोन करने का, तुम्हें पता भी है कि ग्रैंडमा कितनी वरीड हो रही थी तुम्हारे लिए। पर वो divorce की बात करती है और कहती है जब तुम फ्री हो जाओगे तब हम जाकर divorce ले लेंगे। सिहान कहता है कोई ट्रिक प्ले मत करो, इसके लिए मेरे पास टाइम नहीं है। पर वो उसकी बातों को इग्नोर करके divorce के लिए मेरे सर्टिफिकेट लाने के लिए कहती है। ये सुनते ही वो गुस्से में कहता है ठीक है हम अभी सिविल ब्यूरो जाकर divorce ले लेंगे और वहाँ जाने के लिए निकल जाता है। जैसे ही वो वहाँ पहुँचता है वहाँ पर क्यायो पहले से ही होती है। सिहान उसे गौर से देख रहा था तो वो कहती है क्या हुआ, तुमने मुझे वन मंथ नहीं देखा तो क्या तुम मुझे रिकॉग्नाइज नहीं कर पा रहे हो? सिहान पूछता है तुम अभी भी मिसेस बो की तरह कैसे दिख रही हो? क्यायो कहती है तो फिर मुझे कैसा दिखना चाहिए, ये तो वही लुक है ना जो तुम्हें पसंद है। तो वो गुस्से में उसका गला पकड़ लेता है और कहता है तुम अभी मेरे साथ घर चलो, मैं ऐसा प्रिटेंड करूंगा कि कुछ हुआ ही नहीं। ये सुनकर वो याद करती है कि एक बार उसका मिसकैरेज होने वाला था तो उसने हेल्प के लिए सिहन को कॉल किया था, पर उसने ये कहकर मना कर दिया था कि इससे मेरा कोई लेना देना नहीं। और जब वो हॉस्पिटल पहुंचती है तो उसे पता चलता है कि उसका मिसकैरेज हो गया है और डॉक्टर बताता है कि वो बहुत लेट हॉस्पिटल पहुंची और उसकी मिसकैरेज की बात सुनकर सिहन को बिलीव नहीं होता कि वो प्रेग्नेंट थी। ये सब याद करके कहती है तुम्हें क्या लगता है कुछ नहीं हुआ? सिहन पूछता है कि तुम क्या बोलना चाहती हो, तो वो खुद को छुड़ा कर कहती है तुम्हें क्या लगता है मैं तुम्हारे बिना रह नहीं सकती, और क्योंकि तुम सीसी को लाइक करते हो इसलिए मैं मिसेस बो की पोजीशन उसे दे दूंगी। तभी सिहन उसे फोर्सफुली किस करने लगता है तो वो उसे दूर करके कहती है तुम पागल हो गए हो क्या, ऐसा कहकर वो divorce लेने चली जाती है। थोड़ी देर बाद दोनों divorce लेकर आते हैं तो क्यायो खुश होकर वहाँ से जा रही थी। वो उसे रोकता है और कहता है, तुम divorce के बाद खुश हो? क्यायो कहती है, क्यों? अगर मैं अनहैप्पी भी होती तो क्या मैं फुट फुट कर रोती? मैं तुम्हें बता दूं कि तुम मेरे लिए कुछ नहीं हो, अब मुझे बस तुमसे छुटकारा चाहिए। ऐसा कहकर वहाँ से चली जाती है और सिहन बस उसे देखता रह जाता है। नेक्स्ट सीन में क्यायो मिस्टर वांग से कॉपरेशन की बात करने जा रही थी, तभी उसका असिस्टेंट बताता है, पता चला है कि मिस्टर वांग और सिहन प्राइवेट रूम में बात कर रहे हैं। ये सुनते ही वो वहाँ जाने लगती है और वो जैसे ही उनके सामने जाती है, सिहन क्यायो को असिस्टेंट के साथ देखकर सोचता है कि ये इसके साथ क्या कर रही है और क्यायो से कहता है, तुम यहाँ फिर से कौन सा ट्रिक प्ले करने आई हो? तो वो बताती है कि वो इस बार उससे मिलने नहीं आई है और वो मिस्टर वांग से एक्सप्लेनेशन मांगती है। मिस्टर वांग कहता है, किस बात का एक्सप्लेनेशन दूं? क्या मैं अपने फ्रेंड के साथ लंच करने नहीं आ सकता? क्या ये इलीगल है? तो क्यायो कहती है, पहले आप हमारे रुआन कंपनी के साथ कॉपरेशन करने के लिए मान गए थे और अब आप मिस्टर वो से मिलने आए हैं। पर मिस्टर वांग तो सिहन के साथ कॉपरेशन करने के बारे में सोच रहा था और फिर असिस्टेंट क्यायो को उनसे इंट्रोड्यूस कराता है कि ये हमारी रुआन फैमिली की एल्डेस्ट लेडी है और हमारी कंपनी की सीईओ भी। ये सुनकर दोनों ही शॉक्ड हो जाते हैं। क्यायो मिस्टर वांग से कहती है, अभी तुम्हारी कंपनी की जो भी सिचुएशन है उसी हिसाब से तुम चूज नहीं कर सकते कि तुम किसके साथ कॉपरेशन करोगे। पिछले कुछ दिनों से तुम्हारी कंपनी पर 70 मिलियन का डेप्थ है, अब तुम बो ग्रुप के साथ कॉपरेशन करना चाहते हो। तुमने एक बार भी सोचा है कि सडनली बो ग्रुप तुम्हारी कंपनी को क्यों एक्वायर करना चाहता है? ये सब सुनकर तो वो भी सोच में पड़ जाता है और सिहन को देखने लगता है। तो क्यायो कहती है, उसकी तरफ मत देखो, मुझसे बात करो। और फिर सिहन क्यायो को छोड़कर सभी को बाहर जाने के लिए कहता है तो सब वहाँ से चले जाते हैं। सिहन उससे सख्त होकर पूछता है, तुम सीईओ हो? क्यायो कहती है, अभी तो बताया, क्या फिर से बताने की जरूरत है? तो सिहन गुस्से में उसके पास जाता है और कहता है, तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई मुझसे झूठ बोलने की? तो वो पहले खुद को छोड़ने के लिए कहती है और कहती है, I am glad कि मैंने तुम्हें सब कुछ नहीं बताया। मुझे लगा था कि तुम एक ऐसे पर्सन हो जिससे पावर और स्टेटस से कोई लेना देना नहीं है, पर तुम मुझे एक ऑर्डिनरी से पर्सन समझकर हमेशा धिक्कारते रहे और मुझे डिसलाइक करते रहे। सिहन पूछता है, तुम्हारे कहने का मतलब क्या है? तो वो कहती है, अच्छा हुआ कि मैंने अपनी ट्रू आइडेंटिटी तुम्हें नहीं बताई, अगर बता दिया होता तो मैं कैसे जान पाती कि तुम कैसे पर्सन हो। सियान कहता है, तुम्हें क्या लगता है तुम रुआन फैमिली की डॉटर हो तो मैं तुम्हारी तरफ देखूंगा, तुम ये डिजर्व नहीं करती। तो क्यायो कहती है, तुम्हारे जैसे पर्सन मेरे प्यार के लायक ही नहीं है और ना ही मेरे हस्बैंड बनने के लायक है, कहकर गुस्से से वहाँ से चली जाती है। और वो बाहर जाने के बाद असिस्टेंट से कहती है कि वन ग्रुप के साथ जो भी कॉपरेशन है उन सबको कैंसिल कर दो। असिस्टेंट कुछ कहने वाला था पर वो उसकी बात नहीं सुनती और वहाँ से चली जाती है। नेक्स्ट सीन में क्यायो अपने घर पर होती है, तभी वो फैमिली से एक सर्वेंट का उसे फोन आता है और वो बताती है कि वो लेडी यहाँ ही है और वो बहुत गुस्सा कर रही है और वो आपको बुला रही है। तो वो कहती है, मेरा और सिहन का divorce हो चुका है तो मैं वहाँ नहीं आऊंगी। और फिर सर्वेंट बताती है कि आपकी बेस्ट फ्रेंड भी आई है और वो दोनों झगड़ा कर रहे हैं, बेटर होगा कि आप यहाँ आ जाइए। तो वो कहती है, मैं अभी आ रही हूँ, और वो बो हाउस जाने लगती है। वो जैसे ही वहाँ पहुँचती है तो वो उनकी बातें सुनती है, जहाँ पर उसकी बेस्टी फैंग और उसकी मदर इन लॉ झगड़ रहे थे। फैंग कहती है, भले ही वो फैमिली रिच है पर मुझे नहीं लगा था कि क्यायो को तुम जैसे लोग पसंद आएंगे, कहकर उसे सुना रही थी।
तो वो भी गुस्सा हो जाती है और कहने लगती है, तुम दोनों ही सेम हो, मनी माइंडेड। हम एक काइंड डॉटर इन लॉ को ढूंढ रहे हैं, अगर तुम्हारे अंदर इतनी ही गट्स है तो उसे बोलो कि वो वो फैमिली छोड़कर चली जाए। और ये सब क्या सुन रही थी और फिर वो घर के अंदर आती है। तो सर्वेंट कहती है अच्छा हुआ कि आप आ गई। तो उसकी मदर इन लॉ कहती है, अपनी फ्रेंड को अभी यहाँ से लेकर जाओ, वरना तुम भी अपने हस्बैंड के घर से बाहर निकल जाना। क्यायो कहती है, मैं आपकी बात क्यों सुनूं? पहले मैं सिंहन से प्यार करती थी, इसलिए मैं आपकी हर बात सुनती थी, पर अब वो मेरे लिए कुछ नहीं है तो मैं आपकी बात क्यों सुनूं? तो वो गुस्से में कहती है, तुम अभी मेरे बेटे को divorce दो और अपने लिए एक नया घर ढूंढ लो, क्योंकि तुम इतना वर्दी नहीं हो कि हमारी फैमिली में एंटर कर सको। फेंग क्यायो से कहती है, ऐसे पर्सन तुम्हारी मदर इन लॉ होना डिजर्व नहीं करती और ना ही वो सिहन तुम्हारा हस्बैंड होना डिजर्व करता है। तो क्यायो कहती है, डोंट वरी, मैं इस गड्ढे से निकल चुकी हूँ। तो वो उस पर गुस्सा करती है कि तुम हमारी फैमिली को गड्ढा कह रही हो, देखा है तुमने खुद को। क्यायो कहती है, मैं अकेले ही आपकी फैमिली के लिए इनफ हूँ। ये सुनते ही वो उसे थप्पड़ मारने वाली थी, पर क्यायो उसे रोक लेती है। तभी वहाँ पर सिहन आ जाता है और ये सब देखकर कहता है, तुम ये क्या कर रही हो? उसकी मॉम भी कहने लगती है, देखो इस वुमेन को जिससे तुमने मैरिज किया था, ना सिर्फ ये पलट कर जवाब देना सीख गई है बल्कि फाइट बैक करना भी सीख गई है। सियान उसे कहता है, अब ये ज्यादा हो रहा है। तो वो कहती है, अगर तुम अपनी फैमिली की भलाई चाहते हो तो उन्हें संभाल कर रखो, वरना मुझे ब्लेम मत करना रूड होने के लिए। मदर इन लॉ कहती है, तुम मेरा मजाक उड़ाने आई हो, तुम खुद को समझती क्या हो, तुम्हारे पास कुछ नहीं है। अगर तुम वो फैमिली में मैरिज नहीं किया होता तो आज ऐसे नहीं दिख रही होती। फैंग कहती है, अनएजुकेटेड ह्यूमन बहुत ही डरावने होते हैं। तो वो उस पर गुस्सा करती है कि तुमने फिर से बोला, तो सिहन उसे चुप कराता है और फिर उसकी मॉम क्यायो को अपना सामान पैक करके यहाँ से चले जाने के लिए कहती है। तो वो कहती है कि यहाँ पर जो भी मेरे सामान है वो सब डर्टी हो चुके हैं, आई हेट इट. ऐसा कहकर वो फैंग के साथ वहाँ से चली जाती है और वो बस गुस्सा करती रह जाती है। बाहर आने के बाद फैंग उन पर गुस्सा कर रही थी और क्यायो से कहती है, इट्स ओके अगर तुम सिहान को divorce नहीं देना चाहती तो। तो वो बताती है कि उन दोनों ने divorce ले लिया है, पर वो पहले तो उसकी बात पर भरोसा नहीं कर रही थी और कहती है, तुम मुझे बेटर फील करवाने के लिए झूठ बोल रही हो ना। तो क्यायो उसे बताती है कि उन दोनों ने सच में divorce ले लिया है। ये सुनकर वो खुश हो जाती है और फिर पूछती है कि तुमने उसे divorce कैसे दे दिया, तुम तो उसे बहुत प्यार करती थी। क्यायो बताती है कि वो सीसी को लाइक करता है, इसलिए मैं बस उसकी हेल्प कर रही हूँ। फैंग बहुत खुश हो जाती है कि फाइनली तुम दोनों ने divorce ले लिया, तुम सबसे बेस्ट डिजर्व करती हो। और कहती है, जब तुम्हारी ट्रू आइडेंटिटी के बारे में उस बुढ़िया को पता चलेगा तो वो तो बहुत regret करने वाली है। उस सीन के बारे में सोचकर ही मुझे बहुत खुशी हो रही है। तभी वहाँ पर सिहन आता है और क्यायो से कहता है, तुम तो आज बहुत सेटिस्फाई हो गई होगी ना। तो फैंग कहती है, तुम दोनों का divorce हो चुका है तो तुम्हारा क्या क्वालिफिकेशन है उससे क्वेश्चन पूछने का। पर वो उसकी बात पर ध्यान नहीं देता और उससे पूछता है, क्या ये तुम्हारी बेस्ट फ्रेंड है? तो वो भी यही कहती है कि हमारा divorce हो चुका है और अब से हम दोनों का रास्ता अलग अलग है, कहकर वहाँ से चली जाती है। सिहान अपने गाड़ी से वहाँ से जाता है तो उन दोनों के ऊपर रास्ते का पानी चला जाता है। इससे फैंग गुस्सा हो जाती है और कहती है, मैं तुम्हें कर्ज कर रही हूँ कि इस लाइफ में तुम्हें कभी वाइफ नहीं मिलेगी। तो क्यायो उसे शांत करती है और कहती है, मैं गुस्सा नहीं हूँ, चलो मॉल चलकर हम न्यू ड्रेस बाय कर लेते हैं। और पूछती है कि मेरे मॉम की बर्थडे आने वाली है तो क्या तुम मेरी हेल्प करोगी गिफ्ट बाय करने में, बाद में मैं तुम्हें डिनर भी करवाऊंगी।
तो मान जाती है और बताने लगती है कि वो क्या क्या खाएगी और फिर क्यायो उसे वहाँ से ले जाती है। नेक्स्ट सीन में वो दोनों शॉपिंग करने जाते हैं, जहाँ पर क्यायो एक नेकलेस को बहुत देर से देख रही थी। तो फैंग कहती है, एक घंटे से ज़्यादा हो गया हम इसे देख रहे हैं, क्या तुम्हारा अभी तक खत्म नहीं हुआ? क्यायो कहने लगती है कि तीन साल हो गए हैं, मैं घर नहीं गई थी और इस ईयर मेरी मॉम फिफ्टी की होने वाली है, इसलिए मैं बहुत केयरफुली गिफ्ट चूज़ कर रही हूँ। फैंग कहती है तो ऐसी बात है, देखो देखो, अच्छे से देखो। उसी मॉल में सिसी और उसके फ्रेंड भी आए थे शॉपिंग करने, तो वो क्यायो को देख लेते हैं और उसकी फ्रेंड कहती है, ये तो वही है ना जिसने तुम्हारे होने वाले हस्बैंड को चुरा लिया था, ये यहाँ क्या कर रही है कहकर उसके पास जाते हैं और क्यायो की इंसल्ट करते हुए कहते हैं, तुम जैसी मिस्ट्रेस जो किसी और के हस्बैंड को चुरा लेती है, तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई इस मॉल में आने की? तो फैंग उसे अच्छा खासा जवाब देती है कि क्यायो मैरिड थी, तो ये क्लियर है कि वो उसका हस्बैंड था, पर कुछ लोग हैं ऐसे जो मिस्ट्रेस बनना चाहते हैं। क्या अब हमें बताने की भी जरूरत है कि क्या हुआ है? अच्छे से देखो कि कौन मिस्ट्रेस है। और फिर सीसी क्या से कहती है कि तुम्हें घर से बाहर निकाल दिया गया तो तुम्हें कैसा फील हो रहा है? तो फैंग कहती है, ये डॉग्स यहाँ पर क्यों भौंक रहे हैं, क्या इस मॉल में डॉग्स अलाउ हैं? तो सीसी भी उसकी इंसल्ट करती है। तभी क्या ये उसे थप्पड़ मार देती है और कहती है, मुझे फर्क नहीं पड़ता कि लोग मेरे बारे में क्या कहते हैं, लेकिन तुमने मुझे प्रोवोक किया, क्या तुम इतने लोगों के सामने मुझे पेबैक करना चाहती हो? सीसी कहती है, सिहन आज नहीं तो कल तुम्हें divorce दे ही देगा। तो वो कहती है, तुम उसे लाइक करती हो ना, तो मैं उसे तुम्हें दे देती हूँ। ये सुनकर सीसी गुस्सा हो जाती है और फिर कहती है, हम कुछ ही दिन के अंदर रुआन ग्रुप के साथ कोऑपरेशन करने वाले हैं और फिर हमारी कंपनी हायर लेवल पर आ जाएगी। उसके बाद मिसेस वो की पोजीशन सिर्फ मैं ही डिजर्व करूंगी और तुम मुझे ऐसे दोबारा हिट भी नहीं कर पाओगी। रुआन फैमिली की एल्डेस्ट लेडी वापस आने वाली है, तब तक वेट करो जब तक हमारा कॉपरेशन नहीं हो जाता। ये सुनकर क्या ये स्माइल करते हुए कहती है कि तुम्हारा कॉपरेशन स्मूथली हो जाए। तो वो कहती है, मुझे पता है कि तुम मुझसे जेलिस हो रही हो, तो उसे बाहर निकाल दो। और कहती है, मैं तुम्हें एक चांस दे रही हूँ, नील डाउन होकर मुझसे माफी मांग लो, तो मैं जो कुछ भी हुआ उसे भूल जाऊंगी। तो क्या कहती है, जब मुझे तुम्हारे खिलाफ एविडेंस मिल जाएंगे तब बात करेंगे। ऐसा कहकर वो उस नेकलेस को पैक करवाने के लिए कहती है। ये सुनकर वो उसकी इंसल्ट करने लगते हैं कि तुम्हारे पास इतने पैसे कहाँ से आया, तुम्हें तो घर से बाहर निकाल दिया गया है, तुम इसे अफोर्ड नहीं कर सकती तो बाय करने का प्रिटेंड क्यों कर रही हो? तो वो उन्हें इग्नोर करके उस नेकलेस का पेमेंट कर देती है। ये देखकर वो लोग शॉक्ड हो जाते हैं और फिर सिसी उसकी इंसल्ट करने लगती है कि क्या तुमने ये पैसा चुराया है? तो फैंग उसे कहती है, हर टाइम दूसरों को क्वेश्चन पूछना बंद करो। और क्यायो भी उसे खुद पर ध्यान देने के लिए कहती है। सिसी उसके क्लोज जाकर कहती है, एक बार हमारी रुआन कंपनी से कोऑपरेशन हो जाने दो, उसके बाद मैं तुम्हें छोड़ूंगी नहीं, कहकर वहाँ से चली जाती है। और क्यायो की नेकलेस भी पैक्ड होकर आ जाती है, तो वो उसे लेकर जा रहे थे। तो क्यायो अपने असिस्टेंट से फोन करके पूछती है, क्या हमने रिसेंटली क्यू कंपनी से कोऑपरेशन किया है? तो मना कर देता है और बताता है कि क्यू फैमिली की एल्डेस्ट लेडी इसी बारे में डिस्कस करने के लिए कंपनी आई थी, पर मैंने उसे रिफ्यूज कर दिया, तो उसने मुझे इस बारे में सोचने के लिए कहा है। क्यायो कहती है, अगर नेक्स्ट टाइम उसने कांटेक्ट करने की कोशिश की तो तुम उसे रिफ्यूज मत करना, और आगे क्या करना है वो मैं तुम्हें बाद में बताऊंगी। और फिर फैंग कहने लगती है, जब सिसी को पता चलेगा कि वो जिसे फ्रेंड बनाना चाहती है वो तुम ही हो, तो उसके एक्सप्रेशन क्या होंगे और पूछती है कि तुम असिस्टेंट से क्या करवाने वाली हो। क्यायो उसे ये कहकर चली जाती है कि तुम्हें बाद में पता चल जाएगा। तो वो उस पर गुस्सा करती है कि ये कितनी मिस्टीरियस बन रही है। नेक्स्ट सीन में क्यायो अपने असिस्टेंट के साथ एक रेस्टोरेंट गई थी, जहाँ पर सीसी और सिहान पहले से ही होते हैं। तो सीसी उसे ऐसे बात करती है जैसे कि क्यायो जानबूझकर यहाँ आई है सीसी का सोशल मीडिया पोस्ट देखकर। तो क्यायो कहती है, मेरे पास इतना टाइम नहीं है कि तुम्हारा पोस्ट चेक करूँ। वैसे भी क्या हम दोनों एक दूसरे के वीचैट पर हैं? तभी सिहान उस पर गुस्सा करने वाला था तो सीसी उसे गुस्सा करने से मना करती है और कहती है क्यायो तो हमेशा मुझसे गुस्सा रहती है, फिर भी तुम्हें अदर मैन के साथ बाहर खाने पर नहीं आना चाहिए था। ये सुनकर असिस्टेंट कहता है, तुम मिस्टर बो के साथ डिनर कर सकती हो, मुझे बार बार डिनर के लिए इनवाइट कर सकती हो, पर मिस रुआन नहीं कर सकती। सीसी सिहान को क्लियर करने लगती है कि मैं असिस्टेंट को इसलिए इनवाइट करती थी ताकि मैं उससे बिज़नेस की बात कर सकूँ। असिस्टेंट कहता है, ऐसी ही बात है तो तुम मुझे होटल में नाइट स्पेंड करने के लिए क्यों इनवाइट कर रही थी? तो वो घबरा जाती है और कहती है, तुम मुझे बदनाम क्यों कर रहे हो? क्या असिस्टेंट से कहती है, ऐसे डिस्कस्टिंग लोगों से बात करने की ज़रूरत नहीं है, चलो यहाँ से कहकर वहाँ से जा रहे थे। तो सिहान उसे रोकता है और सीसी से माफ़ी मांगने के लिए कहता है। तो क्यायो कहती है, मैं उससे क्यों माफ़ी मांगू? तो वो कहता है, ऐसे तुम सीसी की इंसल्ट नहीं कर सकती। सीसी अच्छी बनते हुए कहती है, रहने दो, मैं तुम्हारे साथ बाहर खाने पर आई हूँ, इससे क्यायो को अच्छा नहीं लग रहा होगा, मैं नेक्स्ट टाइम से नहीं आऊँगी। तो सिहान कहता है, इससे तुम्हारा कोई लेना देना नहीं है, ये बस उसका जलसी है। क्यायो गुस्से में कहती है, तुम कितने सेमलेस हो, इतने सालों में कभी तुमने मुझसे प्यार किया, कभी मुझ पर पैसा खर्च किया, तुम हो कौन जो मैं तुम्हारी बात सुनूँगी? तो सीसी कहती है, तुम ऐसा कैसे कह सकती हो, कुछ ही दिन पहले तो तुमने हंड्रेड मिलियन का नेकलेस खरीदा था, क्या वो सिहान का पैसा नहीं था? तुम मुझे माफ़ी नहीं मांगना चाहती तो मत मांगो, पर ऐसे सिहान का पैसा तो स्पेंड मत करो। तो क्यायो सिहान से पूछती है, क्या मैंने तुम्हारा पैसा यूज़ किया है? वो कुछ नहीं बोल रहा था। तो सीसी कहती है, तुम एडमिट क्यों नहीं कर रहे हो कि वो तुम्हारा पैसा था? और क्यायो से कहती है, सिहान को झूठ बोलने वाले लोग बिल्कुल भी पसंद नहीं है। क्यायो कहती है, तुम्हें यहाँ ट्रबल क्रिएट करने की ज़रूरत नहीं है, अगर तुम्हें ये शूज़ पसंद है तो मैं तुम्हें देती हूँ, कहकर वहाँ से जाने लगती है। सिहान के रोकने पर भी नहीं रुकती और वहाँ से चली जाती है। असिस्टेंट सीसी से कहती है कि नेक्स्ट टाइम से मुझे होटल में इनवाइट मत करना, तुम जैसे कैजुअल वुमन से मुझे डर लगता है कहीं मैं सिक ना हो जाऊँ। ऐसा कहकर वो भी वहाँ से चला जाता है। और फिर सीसी उसे एक्सप्लेन करने लगती है कि वो क्यायो को प्रोटेक्ट करने के लिए मुझे फ्रेम कर रहा था। सिहान कहता है, पर वो रुआन कंपनी का एक मेंबर है और वो गोल्ड मेडलिस्ट है, उसने कभी झूठ नहीं बोला। तो सीसी कहती है, इसका मतलब ये नहीं है कि वो अपने फ्रेंड को प्रोटेक्ट करने के लिए झूठ नहीं बोलेगा। तुम्हें तो पता है कि मैं वन मंथ पहले ही होश में आई हूँ और मैं कोई मुश्किल काम नहीं कर सकती। और कहती है कि ये रूमर्स है कि मैंने तुम्हारी मैरिज डिस्ट्रॉय कर दी और तुम्हारी मिस्ट्रेस बनना चाहती हूँ, पर तुम्हें पता है कि मैंने ऐसा कुछ नहीं किया, तो तुम मुझ पर बिलीव क्यों नहीं कर रहे हो? तो सिहान ऊपर ऊपर से कह देता है कि मैं तुम पर बिलीव करता हूँ, अब खाना खाओ। सीसी कहती है, तुम्हें अभी भी मुझ पर बिलीव नहीं है, पर वो उसे खाना खाने के लिए कहता है। नेक्स्ट सीन में क्यायो असिस्टेंट से पूछती है, क्या सच में उसने ऐसा बोला था? वो हाँ कहता है और कहता है वो इस कॉर्पोरेशन के लिए कुछ भी कर सकती है और बताता है कि क्यायो ने उसे जो करने के लिए कहा था उसने लगभग वो पूरा कर दिया है और पूछता है कि कब तक हम उसे स्टार्ट करेंगे। तो क्यायो बताती है नेक्स्ट वीक। नेक्स्ट सीन में सीसी रुआन कंपनी गई थी मिस रुआन से मिलने के लिए। अभी वहाँ पर क्यायो आती है तो वो उसे देखकर उसकी इंसल्ट करने लगती है कि तुम यहाँ क्या कर रही हो, तुम्हारी कोई आइडेंटिटी नहीं है और रुआन कंपनी वाले बिना अपॉइंटमेंट के तुम्हें अंदर घुसने भी नहीं देंगे। तो कियायो भी उसे अच्छा खासा जवाब दे देती है और फिर सीसी बताने लगती है कि मैं आज मिस रुआन से मिलने वाली हूँ क्योंकि मेरे डिजाइन किए हुए प्रपोजल उन्हें पसंद आया और वो हमारे साथ कोऑपरेशन करना चाहते हैं। ये सुनते ही कियायो याद करने लगती है कि उसके असिस्टेंट ने उसे सीसी का प्रपोजल दिखाया था जो बहुत ही बकवास था।